हेलो फ्रेंट्स आज मैं आप लोगों को बताने वाला हूं की कौन सा ड्राइवर सबसे बेश्ट रहता है मतलब आई सी एच पीएफ ड्राइवर में भी काफी कॉलिटी इस आती है अभी मैं इन दो कॉलिटी में डिफ्रेंस बताता हूं और इनमें से बताऊंगा कि आप लगे हुए हैं कितने फ्यूज लगे हैं कितने कंडेंसर लगे और किसे ड्राइवर लगा हुआ है प्लस इसके साथ चांप में पीछे से inici अपने दाइोड के TOMA कितनी है और Also 이 है कि यह तो इसमें कोई भी आइसी है यह एक ब्रिज डायोड है जिसकी मोटाई भी इतनी ज्यादा नहीं है साथ ही साथ में दो नॉर्मल डायोड लगे हुए है प्लस दो SMD रेजिस्टेंस लगी हुए है ना और इसमें एक दो सब्सक्राइब दो पीएफ एक कंडेंसर एक ड्राइवर एक रेजिस्टेंस और यह एक यह कंपोनेंट लगा हुआ है अब हम देखने वाले हैं यह जो हमारा ड्राइवर है जिसको मैं परस्नली ज्यादा बेटर मानता हूं इसमें आप देख सकते हैं कि दो एमो भी लगे हु पर वाट और इसमें कंडेंसर लगा हुआ है साथ ही साथ दो छोटे कंडेंसर भी लगे हुए है एक्स्ट्रा जो कि इस वाली ड्राइवर में आप उनको देखने के लिए नहीं मिलते हैं इसका पीछे का आई सी वर्ग वगरा देखेंगे तो आप फिनिसिंग देख सकते है इसकी काफी बैटर है इसके कंपेरिजन में इसकी फिनिसिंग आपको साफ़ साफ दिखाई दे RJ होगी कि इसमें कितना डिफरेंस और इसमेंde एग निफ्रेंट्राह यह का बोलते हैं यह किसी भी लगी हुई है ना जिससे अपना ड्राइवर कभी भी खराब होता है तो प्रॉब्लम ज्यादा नहीं आती और अल्ली एमोवी तक प्रॉब्लम आती है जिसको बदल देते हैं और यह सही हो जाता है यह ड्राइवर हमारे पास भी उपलब्द है आप चाहें तो हमारे इस पास ओर्डर करके कितने भी यह मंगा सकते हैं आपको नंबर स्क्रीन पर मिल जाएगा उस नंबर पर आप कॉल करके हमारे पास ओर्डर लगा सकते थेंक्यू खर्डर करें